नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज मैं आपको घरेलू मिनरल मिक्सचर के बारे में, बनाने के बारे में जानकारी देंगे। अढ़ाई सौ ग्राम गेरू मिट्टी लेना है, दो के जी सेंधा नमक लेना है, दो के जी गुड़ या मिट्ठा मिक्स करें, अढ़ाई सौ ग्राम मीठा सोडा मिक्स करें। सर्दियों में एक क्विंटल दाने में एक किलो हल्दी का इस्तेमाल करना चाहिए। मिनरल मिक्सचर और विटामिन का समूह है। मिनरल मिक्सचर एक विटामिन का समूह होता है। मिनरल को दो समूह में बांटा गया है, मैक्रो मिनरल और micro mineral. Macro mineral calcium, magnesium, potassium और फास्फोरस इत्यादि होता है और micro minerals copper, zinc, iron इत्यादि होते हैं। इन चीज़ों की पूर्ति हम घर की चीज़ों से देकर कैसे पूरा कर सकते हैं। पशु का शरीर होता है, उसमें कैल्शियम जितनी ज़रूरत होती है उसमें से 99 परसेंट हड्डियों में रहता है। फास्फोरस है, उसका 80 परसेंट परसेंट भाग हड्डियों में रहता है और 20 परसेंट भाग शरीर में रहता है। इसलिए कैल्शियम और फास्फोरस दोनों जो मिनरल है पशुओं के शरीर के लिए बेहद ही ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है, शरीर का विकास होता है, हड्डियों का विकास होता है, वजन बढ़ता है और जो दूध उत्पादन है वो बढ़ जाता है, जिससे पशु में कैल्शियम और फास्फोरस की कमी पूर्ण हो जाती है और पशुओं का दूध बढ़ जाता है। चूने से कैल्शियम की पूर्ति कर सकते हैं, चूने के द्वारा कैल्शियम बना सकते हैं। इसके बारे में एक नई वीडियो में जानकारी दी जाएगी। जो फास्फोरस है वो गेरू मिट्टी में आयरन और फास्फोरस दोनों मिलता है। इसे एक क्विंटल दाना में अढ़ाई सौ ग्राम गेरू मिट्टी देना या यूज करना चाहिए।
आयरन पशु के लिए गुड़ गुड़ में आयरन पाया जाता है, गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लड के लिए, हीमोग्लोबिन के लिए ज़रूरी होता है गुड़ या मिट्ठा। दो के जी मिट्ठा सौ के जी दाना में के अनुसार देना चाहिए। सेंधा नमक में अस्सी से ज़्यादा मिनरल पाया जाता है, वो सेंधा नमक यूज कर सकते हैं। दो के जी सेंधा नमक सौ के जी दाना में मिला सकते हैं। सेंधा नमक से मिनरल की कमियां जो शरीर में गायों को होता है वो बहुत हद तक पूरा हो जाता है। मीठा सोडा मीठा सोडा ज़रूर मिक्स करना चाहिए। पाचन क्रिया में सहायक होती है और शरीर में या लीवर के लिए या खाना को अच्छे ढंग से पचाने के लिए या लीवर को हेल्पफुल होता है और मीठा सोडा से पाचन क्रिया में सहयोग प्राप्त होता है। सर्दियों में हल्दी का यूज कर सकते हैं। Vaishnavi organic dairy farm, thank you, धन्यवाद।